नमस्कार बच्चों, मैं धीरेन्द्र सिंह आपके अपने चैनल S R G academy में आपका स्वागत करता हूं। आज हम फिर से आपको IUPAC का दूसरा टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं, IUPAC। पूरा नाम बता चुके हैं, international union pure and applied chemistry. दूसरा टॉपिक है इसका alkane, A L K A N E, alkane. एक तो पहचान होती है कि इसमें सिंगल बॉन्ड होता है सभी जगह पर। देखो इसका नामकरण कैसे करते हैं, इसका नामकरण करते समय कार्बन परमाणुओं के कार्बन परमाणुओं के मूल शब्द कार्बन परमाणुओं के मूल शब्द में ए कार्बन परमाणुओं के मूल शब्द में A N E A N E जोड़ देते हैं। इसका सामान्य सूत्र, इसका इसका सामान्य सूत्र C N H two N plus two होता है। इसमें हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या कार्बन परमाणुओं की संख्या से दो गुने इसमें कार्बन परमाणु की संख्या दो गुने से दो गुने से दो अधिक होती है। देखो इसका सामान्य सूत्र क्या होता है? C N H two N क्या होता है? C N H two N, C N H two N plus two. यदि हम इसमें एन बराबर वन रख दें तो क्या हो जाएगा? C into one H two into one plus two, यानी हो जाएगा सी एच दो एक दो और दो चार, सी एच फोर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? C H four. अब इसमें कार्बन परमाणुओं की संख्या कितनी है? कार्बन परमाणुओं की संख्या एक है और एक कार्बन का मूल शब्द मेथ होता है। क्या होता है? Meth, M E T H, meth. कैसे करते हैं नामकरण? क्या लिखा है? इसका नामकरण करते समय कार्बन परमाणुओं के मूल शब्द में ए एन ई जोड़ देते हैं तो एक कार्बन है, एक कार्बन का मूल शब्द मेथ होगा और इसमें हम क्या जोड़ देंगे? ए एन ई जोड़ देंगे तो सी एच फोर का नाम हो जाएगा मेथेन। क्या हो जाएगा? मेथेन। अब इसके बाद में इसकी अगर हम संरचना बनाते हैं तो संरचना बनाते समय हमें एक बात ध्यान रखनी होगी कि जितने भी कार्बन हो उन सभी कार्बनों को एक सीधी लाइन में सिंगल बॉन्ड लगाकर लिख देते हैं, लेकिन फिलहाल यहाँ पर सी एच फोर में एक ही कार्बन है तो हमने एक कार्बन ये लिख दिया इस प्रकार से। कार्बन की संयोजकता आपको मालूम है कितनी होती है? चार, एक दो तीन चार, चार बॉन्ड लगा दिए इसके पास और सभी में हाइड्रोजन जोड़ देते हैं तो ये संरचना हो जाएगी मीथेन की आपकी। इसके बाद में इसी सूत्र में C N H two N plus two में यदि एन बराबर दो रख देते हैं तो हो जाएगा C into two H two into two plus two, क्योंकि एन का मान कितना रख दिया है? दो रख दिया है। तो सी का गुणा दो में करेंगे तो सी टू हो जाएगा, फिर एच दो दूनी चार और ए चार और दो छः। इसकी पहचान हमने बताई है क्या क्या होती है, इसमें हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या कार्बन परमाणुओं की संख्या से दो गुने से दो अधिक होती है। कितनी होती है? दो गुने से दो अधिक हाइड्रोजन होंगे। तो यहाँ पर कार्बन कितने हैं? कार्बन दो हैं, दो का दो गुना चार और दो अधिक तो छः हाइड्रोजन है। नाम कैसे करेंगे? दो कार्बन है, दो कार्बन का मूल शब्द क्या होता है? एथ होता है, और इसके मूल शब्द में ए एन ई जोड़ देते हैं। क्या जोड़ देते हैं? ए एन ई, तो नाम इसका हो जाएगा एथेन। अगर हम इसकी संरचना बनाते हैं तो हमने बताया है कि जितने भी कार्बन हो उन सभी कार्बनों को एक सीधी लाइन में सिंगल बांड लगाकर लिख देते हैं। दो कार्बन है तो हमने दो कार्बन को एक सीधी लाइन में लिख दिया सिंगल बांड लगा करके, इस प्रकार से। अब कार्बन की संयोजकता कितनी होती है? चार संयोजकता होती है, तो चार संयोजकता कर देते हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, और सभी में हम हाइड्रोजन जोड़ देते हैं। तो हो गया, संरचना हो गई है। सी टू यानी दो कार्बन है, हाइड्रोजन देखें एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः हाइड्रोजन है। इसको हम संक्षिप्त रूप में लिख सकते हैं, या इस कार्बन के पास में, इस कार्बन के पास में एक दो तीन हाइड्रोजन है, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर सी एच थ्री लिखेंगे। क्या लिखेंगे? सी एच थ्री। फिर उसके बाद में सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड लगा दिया। दूसरे कार्बन के पास भी तीन हाइड्रोजन है तो सी एच थ्री कर देंगे। इसका अगर हम नाम लिखते हैं तो देखो कितने कार्बन है, एक और दो कार्बन है। दो कार्बन को हम एथ लिखेंगे। क्या लिखेंगे? एथ। और क्या बताया है, नामकरण कैसे करते हैं कि कार्बन परमाणुओं के मूल शब्द में ए एन ई जोड़ देते हैं, लेकिन अब हम इतना कर देते हैं, ये आपकी जो श्रृंखला है वो एक सीधी श्रृंखला है, तो सीधी श्रृंखला होने की वजह से इसके नाम के पहले हम स्मॉल एन जोड़ देते हैं। एन का मतलब होता है नॉर्मल यानी सामान्य, सामान्य श्रृंखला। एक सीधी श्रृंखला होती है जब एल्केन में, तो उसके नाम के पहले हम स्मॉल एन का प्रयोग कर देते हैं नॉर्मल के लिए। इसी प्रकार से एन बराबर यदि थ्री रख देते हैं तो क्या हो जाएगा, C into three H two into three plus two.
क्या हो जाएगा? सी थ्री हो जाएगा, एच छः और दो आठ। बताया है कितना होता है कि कार्बन जितने होंगे उसका दो गुने से दो अधिक हाइड्रोजन होंगे। तो देखते हैं क्या ऐसा है, कितने कार्बन है, तीन कार्बन है, तीन कार्बन का दो गुना कितना होगा, छः होगा, और अगर उसमें दो और जोड़ दें तो आठ। ये पहचान होगी किसकी, एल्केन की। कैसे पहचानेंगे कि इसमें हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या कार्बन परमाणुओं की संख्या से दो गुने से दो अधिक होती है, जबकि एल्किल में क्या होता है, पिछले वीडियो में बताया था कि एल्किल में क्या होता है कि उसमें हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या कार्बन परमाणुओं की संख्या दो गुने से एक अधिक होती है और एल्केन में दो अधिक होती है। तीन कार्बन है, तीन कार्बन का मूल शब्द क्या होगा, प्रोप होगा, प्रोप। अब इसके मूल शब्द में क्या जोड़ देंगे, ए एन ई जोड़ देंगे तो प्रोपेन आ जाएगा। क्या आ जाएगा, प्रोपेन। अब इसकी संरचना अगर बनाते हैं, संरचना सी थ्री एच एट की, तो हमने बताया कि जितने कार्बन हो वही एक ही नियम कि उन सभी कार्बनों को हम एक सीधी लाइन में सिंगल बॉन्ड लगा करके लिख देते हैं और उसके बाद में सभी कार्बनों की संयोजकताएं पूरी कर देते हैं। कार्बन की संयोजकता चार होती है तो एक एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, इसकी भी पूरी कर देते हैं, एक दो तीन चार। और सभी जितनी भी संयोजकता हमने लगाई हैं, खाली पड़ी हुई हैं, उनमें सब में हम हाइड्रोजन जोड़ देते हैं इस प्रकार से। तो इसको हम संक्षिप्त करके भी लिख सकते हैं, सी एच थ्री, फिर उसके बाद में दूसरे कार्बन के साथ में दो हाइड्रोजन है तो क्या लिखेंगे, सी एच टू। इसके बाद में अगले कार्बन के पास में कितने हैं हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन है तो सी एच थ्री लिख देंगे। तीन कार्बन है, तीन कार्बन का मूल शब्द आपका प्रोप होता है और क्या जोड़ देंगे, ए एन ई जोड़ देंगे। लेकिन जो तीन कार्बन की जो एक श्रृंखला बनी हुई है वो सीधी श्रृंखला है, सामान्य श्रृंखला है, तो इसके नाम के पहले हम एन लगा देंगे, तो नाम हो जाएगा एन प्रोपेन। आगे एन बराबर फोर करके और दिखाई दे रहे हैं, एन बराबर फोर।
हम्म, ठीक, देखो तो एन बराबर फोर कर देते हैं तो हो जाएगा C into four H two into four plus two, C four हो जाएगा, एच कितना हो जाएगा चार दूनी आठ और दो दस, यानी दो चाकू आठ और दो दस, सी फोर एच टेन आ जाएगा। यहाँ कार्बन की संख्या कितनी है, चार कार्बन है, चार कार्बन का मूल शब्द आपका ब्यूट होगा। और एल्केन का जब हम नाम लिखेंगे तो मूल शब्द में ए एन ई जोड़ देंगे। क्या जोड़ देंगे, ए एन ई, नाम ब्यूटेन हो जाएगा। इसकी संरचना क्या होगी, चार कार्बन है, एक सीधी लाइन में हम चारों कार्बन को लिख देते हैं और सभी कार्बनों की संयोजकता पूरी कर देते हैं। कितनी होती है, चार होती है संयोजकता, तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, तीन चार चार। सभी कार्बनों के पास हम हाइड्रोजन लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं, हाइड्रोजन, एच। अब हम इसका अगर इसका अगर संक्षिप्त रूप लिखते हैं तो क्या हो जाएगा, C H three C H three, इस कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन है, दूसरे वाले कार्बन के पास सिंगल बॉन्ड सी दो हाइड्रोजन है तो लिखेंगे सी एच टू, अगले वाले के पास भी दो हाइड्रोजन है तो यहाँ भी लिखेंगे सी एच टू, और इस कार्बन के पास तीन हाइड्रोजन है तो इसके पास भी हम लिख देंगे सी एच थ्री। अब एक दो तीन चार कार्बन है, चार कार्बन का मूल शब्द आपको पता है क्या होता है, ब्यूट होता है, और एल्केन में ए एन ई जोड़ देते हैं। अब सीधी श्रृंखला है इसलिए इसके आगे सॉरी एन शब्द का प्रयोग कर देते हैं। किसका प्रयोग कर देते हैं, एन का, एन लगा देते हैं, तो नाम हो जाएगा इसका नॉर्मल ब्यूटेन। अब हम एन का मान फाइव रख देते हैं, हो जाएगा C into five H two into five plus two.
सी फाइव हो जाएगा, या पंचे दस और दो बारह, पाँच दूनी दस और दो बारह, दो अधिक हैं दो गुने से, तो पाँच कार्बन को पाँच कार्बन का मूल शब्द होगा पेंट, और इसमें क्या जोड़ देंगे, ए एन ई जोड़ देंगे। क्या जोड़ देंगे, ए एन ई, तो नाम हो जाएगा पेंटेन। इसकी संरचना अगर हम देखते हैं, संरचना, तो संरचना के लिए हमने बताया है कि जितने कार्बन हो, जितने भी कार्बन हो, उनको एक सीधी लाइन में हम लिख देते हैं। तो यहाँ पर पांच कार्बन है, पांचों कार्बन को हम एक सीधी लाइन में लिख देंगे। पांच कार्बन की संयोजकताएं पूरी कर देते हैं, चार, सबकी चार कर देते हैं, और सभी जगह क्या करते हैं, हाइड्रोजन लगा देते हैं। इसका संक्षिप्त रूप हो जाएगा, पहले कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन है तो सी एच थ्री, दूसरे वाले के साथ दो हैं सी एच टू, फिर सी एच टू, फिर सी एच टू, और इसके पास तीन हाइड्रोजन होंगे तो सी एच थ्री। पांच कार्बन है, पांच कार्बन का मूल शब्द पेंटे पेंट होगा और उसमें ए एन ई जोड़ देंगे, नाम पेंटेन हो जाएगा। श्रृंखला आपकी एक सीधी है, नॉर्मल श्रृंखला है, कोई पार्श्व श्रृंखलाएं नहीं जुड़ी हुई हैं, इसलिए इसके नाम के आगे हम यन लगा देते हैं। धन्यवाद बच्चों।